घर के लिए बहुत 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 ज़्यादा काम आने वाले दो प्रोडक्ट्स मैं शेयर करने वाली हूँ जो मैंने मीशो से खरीदे हैं। जिसमें से सबसे पहले है ये वॉल रिपेयर रोलर जो कि बहुत अमेजिंग अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और वो सारी कलाकारी वॉल्स पे दिखाते हैं तो गाइज़ ये बहुत अमेजिंग है। या फिर थोड़ी बहुत पपड़ी निकल गई है या फिर छोटे मोटे गड्ढे हो गए वॉल्स पे तो भी आप यूज़ कर सकते हो। बहुत कम प्राइस में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है ये सीलिंग ग्लू मट जो कि बहुत अमेजिंग है। वैसे तो ये सॉफ्ट होता है, लेकिन जब आप इसको लगाकर कहीं पर भी छोड़ देते हो तो ये बहुत हार्ड हो जाता है, कभी नहीं निकलता है। कहीं पर भी लीकेज की प्रॉब्लम है, होल्स हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
आपके किचन सिंक में ये वाला प्रोडक्ट अगर आप रख लोगे ना तो बहुत इजी रहेगा बॉटल्स को क्लीन करना। तो मुझे ये कॉम्बो के साथ मिला है पैक ऑफ़ टू एंड ये कुछ इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट तरीके के ब्रशेज हैं एंड ईजिली आप किसी भी तरीके के बॉटल्स को क्लीन कर सकते हो। जहाँ आपका हाथ नहीं जाता ना, वहाँ पर ये ब्रशेज जो है ईजिली क्लीन कर देंगे। देखिए आपके घर में अगर छोटा बच्चा है, दूध बॉटल से पीता है तो ये मस्ट have है, ज़रूर चेकआउट करो या फिर नॉर्मल बॉटल्स को क्लीन करने के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो। लिंक्स के लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना, मैंने वहाँ पर डाल दी है।
यार ये प्रोडक्ट मुझे इतना लेट रिसीव हुआ है ना बट कोई बात नहीं finally I have and I am really happy कि मैंने इसका वेट किया, वरना तो मैं इसको कैंसिल करने वाली थी। बहुत टाइम से मैं इंटरनेट पे देख रही थी कि मिट्टी के बर्तन यूज़ करो एंड ऑल तो मैंने मिट्टी का तवा मंगाया एंड इसमें जब मैं रोटियाँ बना रही हूँ ना तो बड़ी सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है एंड बड़ी मतलब टेस्टी सी रोटियाँ बनती वैसे रोटियाँ तो टेस्टी बनती बट ये आपकी हेल्थ के लिए अच्छा होता है, आप चेकआउट कर सकते हो। वैसे तो आसानी से आपको ये लोकल मार्केट्स में मिल जाएगा बट मेरे पास टाइम नहीं था, इसलिए मैंने मीशो से मंगा लिया। लिंक्स के लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक।
आपको मेरी शक्ल देख के ही पता चल जाता है ना कुछ तो यूजफुल शेयर करने वाली हूँ, तभी तो रुक जाते हो वीडियो पे। <laughs> तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी ये बहुत ही अमेजिंग सा स्टोरेज कंटेनर जो कि प्लास्टिक एंड सिलिकॉन मटेरियल से बना हुआ है। एंड ट्रस्ट में ये आपके किचन में होना ही चाहिए। कभी कभी बहुत बड़े साइज़ के टमाटर, नींबू, प्याज आ जाते हैं और आधे ही यूज़ हो पाते हैं तो उनको आप जो है इस तरीके से इसमें पैक करके रखेंगे तो फ्रिज से स्मेल फ्री भी रहेगा और साथ ही साथ फ्रेश भी रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए और ये बार बार रीयूजेबल है। एंड गाइज ये पैक ऑफ़ फोर में आपको मिल जाएगा मीशो पे अफोर्डेबल प्राइस में। नेक्स्ट है ये टूथ पिकर जो कि काफ़ी अमेजिंग लगता है, देखने में तो यूनिक है ही, साथ ही साथ यूजफुल भी है। नेक्स्ट है ये food grade egg boiler stand जो कि काफ़ी अमेजिंग कभी कभी होता है, अंडे रखते समय या फिर बॉईल करते समय फूट जाते हैं तो ये बहुत परफेक्ट चीज़ है तो आप चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप भी कहीं घूमने फिरने के शौकीन हैं और गीला साबुन लेकर आना, ले जाना बड़ा ही दिक्कत वाला काम है तो ये सोप केस ले लो, मीशो पे बहुत अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाएगा। लिंक देने का ऑप्शन सिर्फ़ इंस्टाग्राम में है, यूट्यूब पे नहीं है, तो आपको मेरी डीपी मतलब फोटो पे क्लिक करना है और वहीं पर कम्युनिटी लिखा है, उस पर क्लिक करके सभी लिंक्स आपको वहाँ पर प्रोडक्ट्स के मिल जाएँगे।
भाई इस प्रोडक्ट को ना मीशो पे लाखों लोगों ने रिव्यू दिए हैं, वो भी बहुत अच्छे। तो फाइनली मैंने भी ऑर्डर प्लेस कर लिया। एंड गाइस ये बड़ा ही क्यूट सा छोटू सा मिनी सिलाई मशीन है, जिसके साथ आपको ये साइड स्टैंड भी मिल जाएगा, जो कि कपड़ा सिलते टाइम काफ़ी अच्छा सपोर्ट देने वाला है आपको। एंड ये बहुत हल्का फुल्का है, आप कहीं पर भी इसको रख कर सिलाई कर सकते हो। इसके साथ काफ़ी सारी चीज़ें मुझे मिली हैं, लाइक बॉबिन एंड इसके साथ आपको अलग अलग कलर के धागे, scissor, needle, threader, stitch opener सब कुछ मिल जाएगा। इसके साथ आपको जो है बैटरी लगाकर आप जो है इसको चला सकते हो, साथ ही साथ इसको आप बिजली से तो चला ही सकते हो। इसमें धागा डालना भी इतना इजी है ना, कोई बच्चा भी डाल सकता है। तो मतलब सबके घर में ना थोड़े बहुत कपड़े फटते ही रहते हैं, सिलाई निकलती रहती है, तो अब आपको टेलर के पास बार बार जाने की ज़रूरत नहीं है, हाथ से सिलने की ज़रूरत नहीं है, आप ये वाला मिनी सिलाई मशीन ट्राई कर सकते हो। लिंक के लिए यूट्यूब पे आप मेरा कम्युनिटी पोस्ट ज़रूर चेक कर लेना। एंड गाइस सीरियसली यार, मतलब इसकी आवाज़ सुनो कितनी क्यूट है ना, मुझे तो बहुत अच्छी लगी है ना।
और इसमें
अंधेरे में सिलाई कर रहे हो तो लाइट जलाने का भी ऑप्शन है, तो आप इजीली सिलाई कर सकते हो। इसमें तीन से चार डिफरेंट डिफरेंट तरीके के स्टिच डालने के ऑप्शन है, तो वो भी आप कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे ये रील मुझे शेयर कर देना, मैं लिंक दे दूँगी। फेसबुक पे आपको कैप्शन में मिल जाएगा लिंक। घर के आसपास खाली ज़मीन में थोड़ी बहुत सब्जियां उगा लेते हो या फिर है आपके घर में छोटा सा गार्डन, तो ये वाला प्रोडक्ट आपके बहुत काम आने वाला है। ये है पौधों को पानी देने वाला, सब्जियों को पानी देने वाला, रोटेटिंग होने वाला बड़ा ही अमेजिंग सा टूल, जो कि पाइप कनेक्ट होते ही ये इस तरीके से रोटेट होता है। आपके घर में गमले भी हैं ना, तो थोड़ा बहुत छोटा गार्डन तो बनाकर रखा ही होगा ना, ईजिली ये पानी दे देगा। मुझे बड़ा ही अच्छा लगता है जब भी ये लगा हुआ होता है कहीं पे। नर्सरी वालों को मैंने बड़ा देखा है इसको यूज़ करते हुए। अगर आपको गार्डन पार्टी करनी है तो भी आपको ये पूरा फुल बारिश वाला मज़ा देने वाला है। लिंक्स के लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना, इंस्टा पे ये रील मुझे शेयर कर देना एंड फेसबुक पे आपको कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगी। बाय।
मीशो पर यूजफुल प्रोडक्ट्स का खजाना भरा पड़ा है। उसी खजाने में से एक और बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट ढूंढ कर निकाला है, जो कि है ये मोशन सेंसर से चलने वाला एलईडी लाइट। इसको एक बार आपको महीने में चार्ज करना पड़ेगा, बहुत लॉन्ग टाइम के लिए चलता है। इसके साथ आपको चार्जिंग केबल भी मिल जाएगा, मैग्नेटिक स्टिकर भी मिल जाएंगे, जिससे आपको बार बार निकालना और बार बार चिपकाना बहुत ईजी रहेगा। एंड गाइस इसको मैंने ना अपनी अलमारी में स्टिक किया है। बहुत सारे मॉडल अलमारीज आती हैं जिसमें ऑलरेडी लाइट्स लगी हुई होती है, लेकिन मेरी नॉर्मल वाली है। तो अभी इसको लगाने के बाद है ना थोड़ा मतलब बड़ा बड़ा लग्जरियस फील आ रहा है मुझे। तो जब भी मैं अलमारी खोलती हूँ ना, ये अपने आप ही ऑन हो जाती है, बंद कर देती हूँ अलमारी तो अपने आप ये बंद हो जाती है। मुझे ये बड़ी अमेजिंग लगी। मतलब मोशन सेंसर से चलने वाली एलईडी लाइट बहुत अमेजिंग वर्क कर रही है। इसको आप अपने किचन कैबिनेट्स में, जहाँ भी आपको लगता है कि ऑटोमेटिक लाइट चालू होनी चाहिए तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। लिंक्स के लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना, इंस्टा पे ये रील मुझे शेयर कर देना। बाय।
जस्ट मैं नहा कर ही आई थी तो मैंने सोचा कि ये वीडियो शूट करके आपके साथ शेयर कर दूँ। देखिए, बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, बाल धो के अपने बालों में बहुत बड़ी बड़ी मोटी मोटी टॉवल्स को लपेट लेते हैं और बेचारे बाल धोने के बाद बड़े ही सॉफ्ट एंड बहुत नरम हो जाते हैं। तब बाल में अगर कुछ भी हैवी आप रखते हो ना तो बाल और भी ज़्यादा टूटते हैं। तो बालों के लिए ये स्पेशल टॉवेल आता है जो कि काफ़ी कम छोटे साइज़ में होता है एंड बहुत अमेजिंग फैब्रिक है इसका, बहुत सॉफ्ट है, बालों के साथ बहुत ज़्यादा जेंटल रहेगा। एंड मुझे इसकी जो बनावट है वो बहुत परफेक्ट लगती है बालों को लपेटने के लिए। तो आप चेकआउट कर सकते हैं, मीशो पे बहुत अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाएगा अगर आपको अपने बालों को बचाना है तो। नेक्स्ट ये वाली साड़ी अगर आप लोगों को पसंद आ रही है तो कल मैंने धनतेरस में पहनी थी, अगर आपको पसंद आ रही है तो इसकी लिंक्स के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हो। फेसबुक पे कैप्शन में मिल जाएगा, इंस्टा पे ये रील शेयर कर देना, यूट्यूब पे कम्युनिटी पोस्ट।